दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RealQuickAnalysis chanel पर। चलिए अब जल्दी से देखते हैं हम अपने आज के रोचक RealQuickAnalysis को।
जब भी कभी हम चर्चा करते हैं कि भारत ने America, इजराइल, फ्रांस से ये हथियार खरीदे, वह हथियार खरीदे, तो आप में से कई दर्शकों का कहना रहता है कि वह दिन कब आएगा जब भारत विदेशों को डिफेंस प्रोडक्ट Export करेगा। भारत सरकार के द्वारा राज्यसभा में दिए गए लिखित जवाब को यदि आप देखें तो आज भारत 42 देशों को डिफेंस Export कर रहा है और पिछले दो वर्षों में भारत से होने वाले डिफेंस Export में 700% का इजाफा हुआ है। पॉइंट सिंपल है, भले ही हमारा लक्ष्य बहुत बड़ा है लेकिन उसकी प्राप्ति के लिए कोशिश जारी है। यह बात और है कि हर काम में कमी निकालने वालों का इस कोशिश पर ध्यान नहीं जाता है। इस बैकग्राउंड में जब भी कभी हमारा ध्यान जाता है ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड पर, तो हमारे दिमाग में जो इमेज बनती है उसमें दिखाई पड़ते हैं सरकारी चलता है एटीट्यूड, क्वालिटी इशू, देरी से डिलीवरी, रिसर्च एंड डेवलपमेंट का धीमापन आदि आदि। वैसे भी मीडिया में हमेशा इस तरह की खबरें छपती रहती हैं कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड में ये कमी है, उनका वह प्रोडक्ट फॉल्टी है। ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में लाखों कमियां होंगी, लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि हम इनकी छोटी अथवा बड़ी उपलब्धियों को नजरअंदाज कर दें? इस बैकग्राउंड में मोदी सरकार ने रक्षा मंत्री के नेतृत्व में मंत्रियों के समूहों का गठन किया था, जिसका काम यह था कि सरकारी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड में कॉरपोरेट कल्चर का विकास चालू किया जाए ताकि उनकी क्वालिटी, एफिशिएंसी, इफेक्टिवनेस और पंक्चुअलिटी को बढ़ाया जा सके। इस बैकग्राउंड में पिछले महीने की शुरुआत में ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ने ट्वीट कर जानकारी दी कि उन्हें पहली बार America का एक विशेष Export ऑर्डर मिला है, जिसके अंतर्गत वह NATO M I ninety three ball ammunition America को सप्लाई करने जा रही है। यह bullets ordnance factory Varasgaon Maharashtra में बनाई जाएगी और उन्हें इसी वित्तीय वर्ष में सप्लाई किया जाएगा। इस अच्छी खबर को इंडियन एक्सप्रेस ने कवर किया था और शायद आपको भी इसकी जानकारी हो सकती है, लेकिन इस खबर को जितनी कवरेज मिलनी चाहिए थी उतनी मिल नहीं पाई। यहाँ पर बड़ा सवाल यह है कि यदि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की सप्लाई की क्वालिटी कम और कॉस्ट ज्यादा होती अथवा यदि उनके द्वारा डिलीवरी में देरी होने का खतरा होता तो क्या उन्हें America से Export ऑर्डर मिलता? कहने का मतलब यह है कि इस Export ऑर्डर को जीतने के लिए ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड ने कुछ तो सुधार किया होगा। अब आप में से कुछ दर्शक कह सकते हैं कि हम क्या राई का पहाड़ बना रहे हैं, भारत गोलियों का ही तो Export कर रहा है। तो इसके जवाब में हमारा कहना यह है कि यह यदि इतना ही छोटा सा काम था तो भारत को इसे करने में 72 सालों का समय क्यों लगा?
और ऐसा नहीं है कि भारत बुलेट्स केवल America को ही Export कर रहा है, ऑस्ट्रेलिया को भी ordnance factory board bullet supply कर रही है। यहाँ पर हमारे कहने का मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड अब दूध से धुल चुके हैं। हमारा कहने का मतलब सिर्फ यह है कि उनमें सुधार के संकेत साफ-साफ दिखाई दे रहे हैं और यह एक स्वागत योग्य डेवलपमेंट है। जरा कल्पना कीजिए, यदि भारत यह बुलेट्स America अथवा ऑस्ट्रेलिया से आज इंपोर्ट कर रहा होता तो हमें कितना बुरा लगता, अखबारों में कितना इस बात को तूल दिया जाता। लेकिन यदि अब जिन देशों से भारत हथियार और गोला बारूद खरीदता था, भारत अब उन्हें ही Defense Export करने लगा है, तो क्या मेक इन India प्रोजेक्ट के बारे में हमने प्रसन्न होने से संकोच करना चाहिए? पॉइंट सिंपल है, यदि हम ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की बड़ाई नहीं कर सकते हैं तो हमें उनकी बुराई करने का भी कोई हक नहीं है।
सो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, ये था हमारा आज का एनालिसिस। I hope आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, साथ ही अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आगे शेयर भी कीजिए। ऐसे ही और नए इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए, एनालिसिस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। लास्ट में इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।